Hello everyone, easy physics by N K channel पर आप सभी बच्चों का एक बार पुनः स्वागत है। ट्वेल्थ क्लास की फिजिक्स के चैप्टर नंबर बारह का एक बहुत महत्वपूर्ण टॉपिक प्रकाश के व्यतिकरण के बारे में आज अपन पढ़ने वाले हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले अपने को पढ़ना होगा कि मान लीजिए आपके पास कोई एक प्रकाश की तरंग है। प्रकाश अपन जानते हैं कि प्रकाश तरंग रूप में गति करता है। चैप्टर नंबर ग्यारह में प्रकाश के अपवर्तन, प्रकाश के परावर्तन के बारे में अपन पढ़ चुके हैं और अपन जानते हैं कि प्रकाश के तरंग सिद्धांत के द्वारा व्यतिकरण, विवर्तन और ध्रुवण की व्याख्या भी की जा सकती है। ये तीनों शब्द जो मैंने बोले हैं, व्यतिकरण है, विवर्तन और ध्रुवण, ये आप लोगों के लिए नए हैं। तो आज अपन पढ़ेंगे कि प्रकाश के तरंग सिद्धांत के द्वारा व्यतिकरण की व्याख्या किस प्रकार से की जाती है और प्रकाश का व्यतिकरण एक्चुअल में है क्या। सबसे पहले आप लोग ये सीखें कि ये मेरे पास कोई एक प्रकाश की तरंग है, वो कुछ इस तरीके से गति कर रही है। क्लियर है? ये कोई एक प्रकाश की तरंग है। यदि मान लीजिए मेरे पास एक दूसरी प्रकाश की तरंग और आ रही है, दूसरी प्रकाश की तरंग है वो कई तरह से आपतित हो सकती है। वो प्रकाश की तरंग मान लीजिए कुछ इस तरह से आ रही है कि दोनों प्रकाश तरंगों का जो अधिकतम आयाम है, अधिकतम विस्थापन है, वो एक साथ ही हो रहा है। इधर भी विस्थापन एक साथ हो रहा है, यहां पर भी सेम हो रहा है। तो इस प्रकार से जब दो प्रकाश तरंगे एक दूसरे पर अध्यारोपित हो सकती हैं, अध्यारोपित का मतलब है मिल सकती हैं। यहां पे अपने को एक और शब्द सुनना होगा, अध्यारोपण। ये अध्यारोपण है, इसकी परिभाषा भी आप लोगों को पढ़नी है, लेकिन ये एक जनरल सी परिभाषा है, बोर्ड परीक्षा में इसकी कोई विशेष उपयोगिता नहीं है, लेकिन बार-बार अपन इसको सुनेंगे। अध्यारोपण का मतलब है कि दो प्रकाश तरंगों का एक दूसरे पर मिलना, और जब दो प्रकाश तरंगें एक दूसरे पर मिलेंगी तो उनका जो परिणामी विस्थापन है वो सभी विस्थापनों के सदिश योग के बराबर होता है। आप जानते हैं कि विस्थापन एक सदिश राशि होती है, तो जितनी भी तरंगें एक दूसरे पर मिलेंगी तो उनका जो परिणामी विस्थापन है वो इन सभी सदिशों के, इन सभी तरंगों के विस्थापनों के सदिश योग के बराबर होगा। क्लियर है? तो यहां पे ये दो प्रकाश तरंगें कुछ इस तरह से अध्यारोपित हो रही हैं। एक इनका दूसरा पैटर्न अपन और ले सकते हैं। पहले आप समझिए कि प्रकाश तरंगें एक दूसरे पर किस तरह से अध्यारोपित हो सकती हैं। एक दूसरी प्रकाश तरंग ये है, वो भी कुछ इसी तरह से गति कर रही है, लेकिन इसके ऊपर जो दूसरी प्रकाश की तरंग जब अध्यारोपित होगी तो वो कुछ इस तरह से भी मिल सकती है, यानी इसे अपन कहते हैं विपरीत कला में मिलना।
दोनों प्रकाश तरंगें एक ही दिशा में चल रही हैं, लेकिन यहाँ पे दोनों प्रकाश तरंगें समान कला में हैं और यहाँ पे दोनों प्रकाश तरंगें विपरीत कला में हैं। तो जब इस तरह से दो प्रकाश तरंगें एक दूसरे पर मिलेंगी तो क्या होगा कि माध्यम के अंदर कहीं पर चमक उत्पन्न होगी और कहीं पर अंधेरा उत्पन्न होगा। क्लियर है? आप थोड़ा थोड़ा समझने का प्रयास करें, जब टॉपिक कंप्लीट होगा तो आप बहुत अच्छे तरीके से इसको समझ पाएंगे। तो जब दो प्रकाश तरंगें एक ही दिशा में चल करके समान कला में एक दूसरे पर अध्यारोपित होंगी तो चमक उत्पन्न होंगी, और विपरीत कला में जब अध्यारोपित होंगी तो अंधेरा उत्पन्न होगा। तो इस घटना को, प्रकाश की ये जो घटना है कि दो तरंगों के मिलने पर चमक उत्पन्न होना या दो तरंगों के मिलने पर अंधेरा उत्पन्न होना, इसे प्रकाश का व्यतिकरण कहते हैं। क्लियर है? तो सबसे पहले अपने को प्रकाश के व्यतिकरण की परिभाषा पढ़नी चाहिए। अब ये अध्यारोपित होने वाली जो तरंगे हैं इनकी कुछ शर्तें हैं, कुछ नियम हैं, कुछ कंडीशंस दी गई हैं। पहली शर्त यह है कि दो प्रकाश तरंगें दो भी हो सकती हैं और दो से ज्यादा भी हो सकती हैं, लेकिन न्यूनतम मिनिमम दो प्रकाश तरंगों का मिलना जरूरी है, दो प्रकाश तरंगों का अध्यारोपण जरूरी है। क्लियर है? दोनों प्रकाश तरंगें एक दिशा में चलनी चाहिए। दूसरी कहानी यह है कि मान लीजिए दो प्रकाश तरंगें कुछ इस तरह से हैं, ये पहली प्रकाश की तरंग यहां पे बना रहा हूं मैं, और दूसरी प्रकाश की तरंग है वो यदि इस तरह से गति कर रही है, उसकी जो आवृत्ति है वो अलग है। पहली प्रकाश तरंग की आवृत्ति कुछ कम है, दूसरी प्रकाश तरंग की आवृत्ति कुछ ज्यादा है। आवृत्ति का मतलब होता है एक सेकंड में कंपनों की या चक्करों की संख्या। तो अगर इन दोनों की आवृत्तियां अलग-अलग हैं तो इनसे अध्यारोपण नहीं होगा, व्यतिकरण जो होगा वो प्राप्त आपको नहीं होगा, तो इसे अपन व्यतिकरण नहीं कह सकते। तो व्यतिकरण की दूसरी शर्त है कि दोनों प्रकाश तरंगे जो एक दूसरे पर अध्यारोपित हो रही है उनकी आवृत्तियां समान होनी चाहिए। तीसरी स्थिति है कि ये जो दोनों प्रकाश तरंगे हैं इनका जो आयाम है, पहली प्रकाश तरंग का आयाम इतना है, दूसरी प्रकाश तरंग का आयाम इतना है, इन दोनों का जो आयाम है वो लगभग समान होना चाहिए। तो इन सभी शर्तों का उपयोग करके अपन व्यतिकरण की परिभाषा तैयार करेंगे। ये जो पहली स्थिति आप देख रहे हैं, अपन पढ़ेंगे कि व्यतिकरण दो प्रकार का होता है। पहला जो व्यतिकरण होगा उसे अपन कहेंगे संपोशी व्यतिकरण, जिसमें प्रकाश तरंगे एक दूसरे पर समान कला में मिलेंगी और चमक उत्पन्न करेंगी। और दूसरा जो व्यतिकरण होगा उसे अपन कहेंगे विनाशी व्यतिकरण, जब दो प्रकाश तरंगे विपरीत कला में चल करके एक ही दिशा में चलेंगी बट दोनों की कला एक दूसरे की ऑपोजिट होगी, तो यहां पर आपको अंधेरा उत्पन्न होगा। चलिए सबसे पहले अपन व्यतिकरण की परिभाषा पढ़ते हैं। धीरे धीरे करके एक एक टॉपिक को कवर करते हुए अपन व्यतिकरण का पूरा टॉपिक पढ़ेंगे। मैं आप लोगों को पुनः बता दूं कि व्यतिकरण आप पहली बार पढ़ रहे हैं तो थोड़ा बहुत आपको डाउट हो सकता है, लेकिन धीरे धीरे जब ये टॉपिक कंप्लीट होगा मैं आपको विश्वास दिलाऊं कि एक भी कंफ्यूजन आपको नहीं रहेगा। ठीक है बेटा, तो चलिए यहां पर मैंने सबसे पहले व्यतिकरण की परिभाषा लिखने का प्रयास किया है। देखिए क्या लिखा है, जो बातें आप लोगों ने अभी सुनी है वही मैंने व्यतिकरण की परिभाषा में लिखा है। जब दो या दो से अधिक, दो या दो से अधिक, बेटा दिमाग पे ज्यादा लोड लेने की या प्रेशर डालने की जरूरत नहीं है, बहुत सिंपल शब्दों में अपन इसकी परिभाषा लिखेंगे। दो या दो से अधिक समान आवृत्ति की, आवृत्तियां क्या होनी चाहिए, समान, और लगभग समान आयाम की प्रकाश तरंगें कला संबंध स्रोत से निकलकर। अब आपके दिमाग में आएगा कि सर कला संबंध स्रोत क्या होता है, इसकी डेफिनेशन भी इसी वीडियो में अपन बहुत अच्छे से तैयार करने वाले हैं। लेकिन अभी के लिए आप समझिए कि दो विशेष प्रकार के प्रकाश स्रोत होते हैं जिनसे ये प्रकाश की तरंगें निकलेंगी, उनकी क्या विशेषताएं होंगी वो भी अपन पढ़ने वाले हैं। तो दो कला संबंध स्रोतों से निकलकर एक ही दिशा में संचरित होकर यानी चलकर अध्यारोपित होती हैं, यानी एक दूसरे के साथ मिलती हैं, तो माध्यम में कई बिंदुओं पर, कई अलग-अलग बिंदुओं पर चमक उत्पन्न होती है और कई बिंदुओं पर अंधेरा उत्पन्न होता है। प्रकाश के इस प्रभाव को व्यतिकरण कहते हैं। बोर्ड परीक्षा में एक नंबर की ये परिभाषा मुख्य रूप से आप लोगों से पूछी जा सकती है। क्लियर है? चलिए अब अपन आगे चलते हैं। आप फटाफट स्क्रीन को पॉज करके और ये डेफिनेशन लिख लीजिए। अब अपन व्यतिकरण के प्रकार में चलने का प्रयास करेंगे। मैं आप लोगों को व्यतिकरण जो है उसका एक प्रैक्टिकल डेमोन्स्ट्रेशन भी वीडियो के एंड में दिखाने वाला हूं, जिससे आप लोगों को व्यतिकरण 100% कंप्लीट तैयार हो जाएगा। चलिए अब अपन व्यतिकरण के प्रकार पढ़ते हैं। नंबर एक पे आता है संपोशी व्यतिकरण। संपोशी व्यतिकरण का मतलब आपने थोड़ा सा समझ लिया है कि दो प्रकाश तरंगे समान कला में मिलेंगी, यानी दोनों का आयाम अधिकतम भी एक तरफ होगा और न्यूनतम भी एक तरफ होगा। चलिए दोबारा मैं आपको थोड़ा सा समझाने का प्रयास करता हूं। ये मान लीजिए मेरे पास कोई मुख्य अक्ष है, इस मुख्य अक्ष से ऊपर से शुरू होकर के कोई प्रकाश की तरंग इस तरह से चल रही है, ठीक है बेटा, ओके सर। यहां से लेकर के इसका जब एक राउंड कंप्लीट होगा तो उसे अपन इसका तरंग दैर्ध्य लैम्डा कहते हैं। एक राउंड कंप्लीट होगा तो ये टोटल 2 पाई का एंगल बनाएगी, आधा राउंड कंप्लीट होगा तो पाई का एंगल बनाएगी और यहाँ पे ये जीरो से शुरू होने वाला है, ठीक है। यहाँ पे हो जाएगा ये 3 पाई और यहाँ पे हो जाएगा 4 पाई, ठीक है। अब दूसरी प्रकाश की जो तरंग है वो यदि समान कला में निकल रही है, समान कला का मतलब है ऊपर की तरफ से निकल रही है, दोनों की जो आयाम है वो एक साथ अधिकतम हो रहे हैं, एक साथ न्यूनतम हो रहे हैं, फिर एक साथ अधिकतम हो रहे हैं, फिर एक साथ न्यूनतम हो रहे हैं। आप देख रहे हैं कि जितना एक राउंड कंप्लीट करने में 2 पाई का एंगल कर रहा है वो भी दोनों का समान है, इसलिए अपन कहेंगे दोनों की आवृत्तियां समान होनी चाहिए। ये दोनों का जो आयाम है, पहली तरंग का जो मैंने ब्लू से बनाया उसका आयाम ज्यादा है, दूसरी तरंग का आयाम कम है।
विस्थापन का समीकरण अपन कैसे लिखते हैं? विस्थापन समीकरण लिखा जाता है y1 बराबर a1 sine omega t. Omega t जो है वो इसकी कला है। कला का मतलब जानते हैं, एक सेकंड में पार किया गया एंगल, और ये a1 है वो इसके आयाम को रिप्रेजेंट कर रहा है। दूसरी तरंग जो है उसका विस्थापन समीकरण कुछ अलग होगा, उसका आयाम कुछ अलग होगा, इसे अपन लिखेंगे साइन ओमेगा टी। तो दोनों की कलाएं तो समान है, अपन ने पढ़ा है एक ही कला में यदि मिलती हैं, लेकिन मैं साथ में यहां पे प्लस फाइव भी लिख देता हूं। प्लस फाइव का मतलब है बेटा ये कलांतर को प्रदर्शित कर रहा है। कलांतर का मतलब है दोनों की कला में अंतर। यहां पे तो सर दोनों की कलाएं जो है वो समान है, तो यहां पर इस केस में जो दो तरंगे एक दूसरे पर मिल रही हैं उनका कलांतर कितना हो जाएगा बेटा? सर जीरो हो जाएगा, क्योंकि दोनों स्टार्टिंग पॉइंट एक ही है। अब मैं आपके सामने एक दूसरा डायग्राम और बनाता हूं, उसमें अपन पढ़ते हैं कि क्या वो समान कला में मिल रही हैं। यदि समान कला में मिल रही हैं तो उनमें कलांतर कितना है। देखिए ये मेरे पास दूसरी प्रकाश की तरंग है, ये जीरो है, ये पाई है, यहाँ पे टू पाई हो जाएगा, ये थ्री पाई हो जाएगा और ये फोर पाई हो जाएगा। अब आप मुझे एक चीज बताएं कि जब जीरो कलांतर है तब ये समान कला में है, और यदि मैं दूसरी प्रकाश की तरंग को ऊपर से स्टार्ट कर दूं ऐसे, क्योंकि दोनों प्रकाश तरंगों को हमेशा अपन ऊपर से ही स्टार्ट करेंगे, तो यदि मैं इसको ऊपर से स्टार्ट करूं तो क्या ये दोनों समान कला में रहेंगी? एक का आयाम ऊपर की तरफ है, एक का ऋणात्मक है। सर ये तो विपरीत कला में हो गई। वापस समान कला में बनाने के लिए मेरे को यहां से स्टार्ट करना पड़ेगा। तो यदि दूसरी प्रकाश की तरंग यहां से स्टार्ट हो रही है तो इन दोनों के बीच में कला में अंतर कितना हो गया? पहली प्रकाश की तरंग यहां से शुरू हो गई, दूसरी यहां से शुरू हो रही है, तो इनके कला में अंतर जिसे अपन कलांतर कहते हैं वो हो गया बेटा टू पाई का। और पहली जो तरंग है उसने इतना ज्यादा दूरी चल ली है, और ये जो ज्यादा दूरी चली है इसे कहते हैं पथांतर, यानी पथ में अंतर। और पथ में अंतर कितना है? पहली तरंग ने एक साइकिल कंप्लीट कर लिया है जिसे अपन लेमडा से रिप्रेजेंट करेंगे। और यहां पे लेमडा कितना है, यहां पे पथांतर कितना बेटा? पथांतर यानी इस केस में सर दोनों के पथ में जो अंतर है वो जीरो है। तो यदि कलांतर जीरो रहे या पथांतर जीरो रहे तो दोनों तरंगे एक ही कला में मिलेंगी, और जब दोनों तरंगे एक ही कला में मिलेंगी तो परिणामी इन दोनों के अध्यारोपण से जो परिणामी तरंग बनेगी वो इस तरह से बनेगी, यानी इन दोनों के योग की वजह से ज्यादा चमक उत्पन्न करेगी, और इसे अपन संपोशी व्यतिकरण कहते हैं। इसी प्रकार से इसमें भी क्या होने वाला है, इसमें भी दोनों तरंगे समान कला में मिल रही हैं, तो इसमें भी जो परिणामी आयाम आएगा वो ज्यादा आएगा, ठीक है। लेकिन यहां पे पथांतर कितना है, पथांतर सर लेमडा है, कलांतर कितना है सर, कलांतर टू पाई का है, तो ये भी आपका संपोशी व्यतिकरण ही रहेगा।
चलिए एक डायग्राम और बना देता हूं, आप लोगों को और अच्छे से क्लियर हो जाएगा। मान लीजिए ये मेरे पास कोई पहली तरंग है और ये पहली तरंग कुछ इस तरह से गति कर रही है, ठीक है बेटा, ओके सर। अब दूसरी तरंग जो है उसको भी मुझे समान कला में पढ़ना है, क्योंकि मैं आपको संपोषी व्यतिकरण बता रहा हूं। जब विनाशी व्यतिकरण की बात होगी तो अपन उसको भी अच्छे से समझ लेंगे। सर ये यहां से शुरू हो रही है, यदि दूसरी तरंग को आप यहां से शुरू कर देंगे तो पहली स्थिति आ जाएगी, दूसरी तरंग को यदि अपन यहां से शुरू कर देंगे तो ये दूसरी स्थिति आ जाएगी। अब ये पाई हो गया, ये टू पाई हो गया, ये थ्री पाई हो गया और ये फोर पाई हो गया। दूसरी तरंग को अगर मैं टू पाई से शुरू करूंगा तो यही केस बन रहा है ना, सेम टू पाई से स्टार्ट होना। अगर मैं थ्री पाई से स्टार्ट कर दूं ऊपर की तरफ से तो दोनों तरंगे विपरीत कला में हो जाएंगी, तो संपोषी व्यतिकरण नहीं होगा। तो कहां से शुरू करें सर? फोर पाई से शुरू कर दीजिए। यहां से अगर मैं ऊपर की तरफ से शुरू करूंगा तो ये आपके पास संपोषी व्यतिकरण आ जाएगा। क्लियर है? तो इस केस के अंदर फाई की वैल्यू कितनी हो गई सर? फाई की वैल्यू का मतलब है फोर पाई का अंतर हो गया। और यदि मैं पथांतर की बात करूं यहां पर तो पथांतर कितना हो गया बेटा? सर एक लेमडा तो ये हो गया और दूसरा लेमडा ये हो गया, तो यहां पे टू लेमडा का अंतर आ गया। तो अभी के लिए केवल आप कलांतर को समझ लीजिए, पथांतर का जो कॉन्सेप्ट है वो आगे की इस अगले वीडियो में आपको मैं दोबारा अच्छे से क्लियर करवा दूंगा। तो यहां से आपको एक बात अच्छे से समझ में आ रही है कि सर जो कलांतर है वो जीरो है, कलांतर टू पाई है तो भी संपोषी व्यतिकरण हो रहा है, कलांतर फोर पाई है तो भी संपोषी व्यतिकरण हो रहा है। तो आगे चल करके आप सीखेंगे कि सर जब सिक्स पाई का कलांतर होगा तो भी संपोषी व्यतिकरण। तो संपोषी व्यतिकरण का मतलब हो गया कि कलांतर जो है वो जीरो हो सकता है, टू पाई हो सकता है, फोर पाई हो सकता है एंड सो ऑन, आगे भी हो सकता है। तो इसको अपन क्या कहें पाई के फॉर्मेट में? सर आप एक काम कीजिए, इसे आप पाई का समगुणज कह दीजिए, सम संख्या में गुणन लेना, पाई का समगुणज। यदि पाई का समगुणज यदि कलांतर के रूप में है तो संपोषी व्यतिकरण प्राप्त होगा। तो इस संपोषी व्यतिकरण के लिए इस समगुणज को मैं रिप्रेजेंट कैसे करूं? क्या मैं इसे टू एन पाई लिख दूं? और टू एन पाई लिखूंगा तो जहां पे एन की जो वैल्यू है वो जीरो वन टू ऐसे लिख देता हूं। आप एक बार अप्लाई करके देखिए क्या यही वैल्यूज आ रही हैं। एन की वैल्यू जीरो रखेंगे तो पूरी वैल्यू जीरो हो जाएगी, पहला आ गया। एन की जगह वन रखेंगे तो टू पाई, ये दूसरी वैल्यू आ गई। एन की जगह जब टू रखेंगे तो फोर पाई, अगली वैल्यू आ गई। तो इस तरह से आपको पाई के समगुणज में संपोषी व्यतिकरण प्राप्त हो रहा है।
तो अब अपन यहाँ पे संपोशी व्यतिकरण का जो बेसिक कॉन्सेप्ट है वो अच्छे से समझ चुके हैं कि दो तरंगें समान कला में मिलेंगी, उनके बीच में कलांतर है वो पाई का समगुणज हो सकता है। ऐसी स्थिति में यदि दो तरंगें मिलेंगी तो परिणामी विस्थापन जो होगा वो ज्यादा प्राप्त होगा। कितना ज्यादा होगा उसका जो मैथमेटिकल कॉन्सेप्ट है वो अपन अगले वीडियो में समझने वाले हैं। तो यहां पर केवल मैं आप लोगों को संपोशी व्यतिकरण की जो डेफिनेशन है वो बताना चाहता हूं। पढ़िए देखें, ये संपोशी व्यतिकरण की परिभाषा लिखी है मैंने। सबसे पहले तो आपको जब संपोशी व्यतिकरण पूछा जाए तो डेफिनेटली आप लोग ये डायग्राम बनाएंगे, ठीक है। इस डायग्राम में यहां पे जीरो लिखेंगे, यहां पे पाई लिखेंगे, यहां पे आप टू पाई लिखेंगे, यहां पे आप थ्री पाई लिखेंगे। क्लियर है बेटा? अब परिभाषा लिखिए कि जब दो प्रकाश तरंगें एक ही कला में संचरित होकर अध्यारोपित होती हैं, अध्यारोपण का मतलब मिलती है, तो एक ही कला में मिलने का मतलब क्या हुआ, अर्थात इनके बीच का कलांतर, इनके बीच का कलांतर यानी फाई, फाई का मान क्या हो सकता है, या तो जीरो हो सकता है या फिर पाई का समगुणज, और पाई के समगुणज को किससे लिखेंगे, टू एन पाई से होता है। देखिए जब संपोशी व्यतिकरण आता है तो सिंगल नाम सुनते ही आपके दिमाग में ये जो अभी आपने डायग्राम्स बनाए हैं, समझे हैं, वो सिंगल क्लिक में ओपन होने चाहिए। फिर आप अपने भाषा के अंदर इसकी डेफिनेशन लिख सकते हैं। तो पाई का जब समगुणज होता है तो परिणामी तीव्रता, परिणामी तीव्रता का मतलब है परिणामी चमक, दोनों प्रकाश तरंगों के मिलने से जो परिणामी तीव्रता है वो अधिकतम प्राप्त होती है और इसे संपोशी व्यतिकरण कहते हैं। केवल शॉर्ट शब्दों में इस तरह से आपको संपोशी व्यतिकरण की डेफिनेशन लिखनी है। परीक्षा में प्रश्न आता है कि जब प्रकाश से प्रकाश मिलता है, यहां पे दो प्रकाश तरंगे मिल रही है ना, प्रकाश से प्रकाश मिलता है तो चमक उत्पन्न होती है, यह प्रकाश की कौन सी घटना है, आपको लिखना होगा सर संपोशी व्यतिकरण है। क्लियर है? उम्मीद करता हूं कि संपोशी व्यतिकरण का टॉपिक आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा। और आगे अब जब अपन मैथमेटिकल फॉर्मेट पढ़ेंगे तो संपोशी व्यतिकरण का नाम सुनते ही आपको यहां पर टू एन पाई ध्यान में आना चाहिए और उसके बाद में आपको और अच्छे से क्लियर हो जाएगा जब अपन मैथमेटिकल पोर्शन पढ़ेंगे। फटाफट आप स्क्रीन को पॉज करके और इसकी डेफिनेशन है वो लिख लीजिए।
अब अपन बात करने वाले हैं विनाशी व्यतिकरण की। देखिए विनाशी व्यतिकरण में क्या होगा, मान लीजिए कि कोई आपके पास एक प्रकाश तरंग है, वो इस तरीके से चल रही है, ठीक है बेटा, समझने का प्रयास कीजिए। अब दूसरी प्रकाश तरंग है, उसकी और इस पहले वाली प्रकाश तरंग दोनों की कलाएं जब एक दूसरे के विपरीत हों, विपरीत होने का मतलब क्या है, जब पहली प्रकाश तरंग की तीव्रता अधिकतम हो उस तरह उस समय दूसरी प्रकाश तरंग है वो नीचे से निकल रही हो, इस तरीके से, यानी इसे कहते हैं अपन विपरीत कला में अध्यारोपण होना। ठीक है, तो इस स्थिति में क्या है, देखिए एक्चुअल में दोनों प्रकाश तरंगे ऊपर से निकलनी चाहिए थी, तो ऊपर से निकलने का मतलब ये प्रकाश तरंग है वो इस तरीके से आ रही है, यानी दोनों प्रकाश तरंगों में इतना कलांतर है, और ये कलांतर कितना होगा, इसे अपन पाई का कलांतर कहेंगे। ठीक है, ये प्रकाश तरंग है वो ऊपर से यहां से स्टार्ट हो रही है, दूसरी प्रकाश तरंग यहां से ऊपर से स्टार्ट हो रही है, तो इन दोनों के बीच का ये जो आधा चक्र है, एक चक्र पूरा होता है उस समय टू पाई का कलांतर होता है, तो आधे चक्र का कलांतर है यानी पाई का कलांतर है। दूसरा डायग्राम और बनाते हैं। मान लीजिए कि कोई प्रकाश की तरंग है वो आपके पास कुछ इस तरीके से चल रही है, ठीक है, कुछ इस तरीके से, और यदि इस प्रकाश तरंग के ऊपर किसी एक दूसरी प्रकाश तरंग का अध्यारोपण हो रहा है और ये दोनों विपरीत कला में है, तो विपरीत कला में होने का मतलब क्या होगा कि पहली प्रकाश की तरंग है वो यहां से चल रही है, दूसरी प्रकाश की तरंग यहां से ऊपर की तरफ से चलेगी, तो ये विपरीत कला में होंगी, तो दोनों के बीच में पाई का कलांतर हो गया। उसके बाद में यदि मैं यहां से लेकर के यहां तक टू पाई का कलांतर छोड़ दूं और दूसरी तरंग को ऊपर की तरफ से स्टार्ट करें, तो इस केस में तो दोनों की तीव्रताएं अधिकतम हो रही हैं, दोनों का आयाम एक साथ बढ़ रहा है, तो ये तो संपोशी व्यतिकरण हो गया जो पिछले टाइप में आप पढ़ के आए हो। तो इसके बाद में मुझे कहाँ से स्टार्ट करना चाहिए सर, अगर इसको यहाँ से स्टार्ट करेंगे तो ये दोनों एक दूसरे के विपरीत कला में होंगी, तो इस केस में एक पाई का, दो पाई का और तीन पाई का कलांतर हो गया। ठीक है, यानी जब पाई का कलांतर होता है, थ्री पाई का कलांतर होता है, फाइव पाई का कलांतर होता है, उस समय दोनों प्रकाश तरंगे हैं वो विपरीत कला में मिलेंगी, और जब दो प्रकाश तरंगे विपरीत कला में मिलेंगी तो मैथमेटिकली रूप से अपन अगले वीडियो में पढ़ेंगे कि इनका जो परिणामी आयाम है, परिणामी तीव्रता है, वो किस तरीके से बदलेगी। अभी के लिए केवल आप ये समझ करके चलिए कि जब दो प्रकाश तरंगें विपरीत कला में एक दूसरे पर मिलती हैं तो अंधेरा उत्पन्न होता है, अदीप्त, अदीप्त का मतलब है डार्क फ्रिंज उत्पन्न होती है। ठीक है, तो यहां पर केवल अपन विनाशी व्यतिकरण की सबसे पहले तो परिभाषा पढ़ेंगे और उसके बाद में ये कहेंगे कि ये पाई का विषम गुणज होता है। अब बेटा पाई का विषम गुणज बताने के लिए क्या लिखना चाहिए, ध्यान देना, ये पाई है, इसका विषम गुणज बताने के लिए मैं एक कॉन्सेप्ट यहाँ पे लगाता हूँ, two n plus one pi. ठीक है, और यहाँ पे ये जो एन है इसकी वैल्यू मैं कह देता हूँ जीरो वन टू थ्री इस प्रकार से होगी। तो जब अपन एन की जगह जीरो रखेंगे तो ये जीरो होकर के प्लस वन करेगा तो पाई रह जाएगा ना, वन को पाई से मल्टीप्लाई करेंगे तो पाई रह जाएगा। फिर अपन एन की जगह वन रखेंगे तो ये टू हो गया, टू में वन जोड़ोगे तो थ्री हो गया, तो ये थ्री पाई हो जाएगा। तो कुल मिलाकर के ये वाला कलांतर आपके पास यदि आता है, यानी पाई का विषम गुणज यदि आता है तो उसे अपन विनाशी व्यतिकरण कहेंगे, और इसमें अंधेरा उत्पन्न होगा। चलिए अब अपन पहले इसकी डेफिनेशन लिख लेते हैं। अभी आपने केवल व्यतिकरण के टॉपिक को स्टार्ट किया है, इसलिए थोड़ा थोड़ा पढ़ने का प्रयास करें, टॉपिक्स के संदर्भ में जाने का प्रयास करें। जब अपन मैथमेटिकल फॉर्मेट पढ़ेंगे, जब ये टॉपिक कंप्लीट हो जाएगा, मैं आपको पूरा विश्वास दिलाता हूं कि आपका एक सिंगल डाउट भी नहीं रहेगा। ठीक है बेटा, चलिए पहले अपन इसकी डेफिनेशन लिख लेते हैं। तो यहां पर अपन ने विनाशी व्यतिकरण की परिभाषा लिखी है कि जब दो प्रकाश तरंगें, ठीक है, दो प्रकाश तरंगें विपरीत कला में अध्यारोपित होती हैं, यानी मिलती हैं। और विपरीत कला में मिलने का मतलब क्या है, अर्थात इनके मध्य का जो कलांतर है वो पाई का विषम गुणज है। विषम गुणज को कैसे लिखेंगे, two n plus one pi, two n plus one pi, और जहां पे एन का काम कौन करेगा, जीरो वन टू थ्री करेगा। अगर इतना कलांतर है तो परिणामी तीव्रता जो होगी वो न्यूनतम प्राप्त होगी। मैथमेटिकल रूप से अपन आगे पढ़ेंगे, अभी आप थोड़ा सा समझ लें, याद कर लें। परिणामी तीव्रता न्यूनतम प्राप्त होगी, इसे अपन विनाशी व्यतिकरण कहते हैं। तो आज के इस वीडियो में आपको केवल व्यतिकरण की परिभाषा, संपोशी व्यतिकरण और विनाशी व्यतिकरण की परिभाषाएं, संपोशी और विनाशी व्यतिकरण की स्थिति में कलांतर कितना होना चाहिए, ये बात आप लोगों को यहाँ पे समझनी है। अब मैं यहाँ पर आप लोगों को इसका एक डायग्राम बना देता हूं ताकि विनाशी व्यतिकरण का एक छोटा सा कॉन्सेप्ट आप लोगों को समझ में आ सके। कुल इस मिलाकर इस प्रकार से मान करके चलिए कि ये मेरे पास कोई एक प्रकाश की तरंग है, इस तरीके से चल रही है, इसके ऊपर अपन एक दूसरी प्रकाश तरंग का अध्यारोपण करते हैं। ठीक है बेटा, ये जो दूसरी प्रकाश तरंग है उसको मैं कुछ रेड कलर से ड्रॉ कर देता हूं इस तरीके से। तो ये विपरीत कला में मिल रही है, विपरीत कला में मिलेंगी तो इनका जो परिणामी आयाम होगा वो मैथमेटिकल रूप से अपन आगे पढ़ेंगे, लेकिन अपन इस बात को समझेंगे कि इन दोनों के आयाम के अंतर, इसका आयाम ज्यादा है, इसका आयाम कम है, तो जो रिजल्ट आएगा वो अधिक आयाम में से कम वाले आयाम को घटाएंगे तो आपके पास कुछ इस तरीके की प्रकाश तरंग का रिजल्ट आपके पास शेष रह जाएगा। और यदि दोनों तरंगों का आयाम बराबर होता, जितना आयाम इसका है उतना ही आयाम यदि इसका होता, तो दोनों आयाम एक दूसरे को रिजेक्ट करके एक स्ट्रेट लाइन के फॉर्मेट में डार्क फ्रिंज आप लोगों को प्राप्त होती। ठीक है, तो ये विनाशी व्यतिकरण की जब आप परिभाषा लिखेंगे दैट टाइम आपको उसके साथ में ये चित्र भी बनाना चाहिए। चलिए आगे चलते हैं। यहां पर मैंने एक नोट लिखने का प्रयास किया है, पढ़िए देखें कि व्यतिकरण में ऊर्जा का विनाश नहीं होता है। जैसे अभी आपने पढ़ा कि विनाशी व्यतिकरण में ऊपर वाली प्रकाश तरंग है वो नीचे वाली प्रकाश तरंग को नष्ट कर देती है, ये ऊर्जा का नाश नहीं करती है, यानी व्यतिकरण में ऊर्जा का विनाश नहीं होता है, केवल ऊर्जा का पुनर्वितरण होता है। देखिए बहुत महत्वपूर्ण टर्म लिखी है मैंने यहां पर, आपको याद रखनी है, परीक्षा के लिए इंपॉर्टेंट है।
ऊर्जा जो है वो निम्न ऊर्जा वाले बिंदुओं से उच्च ऊर्जा वाले बिंदुओं की ओर स्थानांतरित हो जाती है, यानी कंप्लीटली ऊर्जा का पुनर्वितरण होता है। दूसरी बात, ये जो व्यतिकरण की घटना है ये ना केवल प्रकाश तरंगों में बल्कि ध्वनि तरंगों में भी देखने को मिलती है। तो आप नीचे नोट के नीचे लिखेंगे कि व्यतिकरण प्रकाश तरंगों के साथ साथ या प्रकाश तरंगों के अलावा ध्वनि तरंगों का व्यतिकरण भी होता है। ठीक है, तो ये इतनी सी डेफिनेशन है। अब अपन इसके बाद में दो महत्वपूर्ण परिभाषाएं और पढ़ेंगे, क्योंकि आपने जब व्यतिकरण की परिभाषा पढ़ी थी तब आपने एक टर्म पढ़ी थी कि कला संबंध स्रोत से निकलने वाला प्रकाश होना चाहिए। तो अब अपन पढ़ेंगे कि कला संबंध स्रोत किसे कहते हैं। बोर्ड परीक्षा में इस टॉपिक में से डेफिनेशन आने की पूरी संभावना रहती है। तो कला संबंध और कला असंबंध स्रोत किसे कहते हैं उसकी परिभाषा भी लिखते हैं। चलिए स्क्रीन को पॉज करके फटाफट नोट्स लिख लीजिए। कला संबंध प्रकाश स्रोत की जो परिभाषा है वो बोर्ड परीक्षा में एक नंबर की पूछी जा सकती है। चूंकि कला संबंध प्रकाश स्रोत पढ़ना इसलिए जरूरी है कि व्यतिकरण की परिभाषा में अपन इसे पढ़ते हैं। देखिए, वे प्रकाश स्रोत, ऐसे प्रकाश स्रोत जिनसे निकलने वाली प्रकाश तरंगों के मध्य, यानी ऐसे प्रकाश स्रोत जिनसे निकलने वाली प्रकाश तरंगों के मध्य का जो कलांतर है वो समय के साथ नियत रहता है। कलांतर जीरो होना जरूरी नहीं है, कलांतर जीरो हो सकता है, लेकिन वो कलांतर समय के साथ नियत रहना चाहिए। जैसे किसी सड़क के ऊपर दो गाड़ियां दौड़ रही हैं, यदि वो दोनों गाड़ियां एक दूसरे के जस्ट बराबर में दौड़ रही हैं, उनके बीच में किसी प्रकार का अंतर नहीं है और वो समय के साथ साथ भी एक दूसरे के बराबर में ही चल रही हैं, तो अपन कह सकते हैं कि उनके बीच में कलांतर जीरो है और वो जीरो ही बना रहता है। लेकिन मान लीजिए दो गाड़ियां आगे पीछे दौड़ रही हैं और एक गाड़ी आगे है, दूसरी गाड़ी पीछे है, दोनों के बीच की दूरी मान लीजिए 100 मीटर है, यानी उनके बीच में कलांतर कह देते हैं अपन। कितने का कलांतर है? मान लीजिए पाई का कलांतर है। तो समय बीतने के साथ साथ उन गाड़ियों के बीच की वो जो दूरी है, जिस तरह से वो दोनों गाड़ियां एक दूसरे के साथ चल रही हैं, बराबर दूरी पर चल रही हैं, उसी तरीके से ये तरंगें भी बराबर अंतर पे चलती हैं। ऐसा नहीं है कि समय बदलने के साथ साथ उन गाड़ियों के बीच की दूरी कभी कम हो रही है या कभी ज्यादा हो रही है। तो उसी तरीके से इन दोनों प्रकाश स्रोतों से निकलने वाली प्रकाश तरंगों के बीच में कलांतर जीरो होना आवश्यक नहीं है, बट जितना भी कलांतर है वो समय के साथ नियत रहना चाहिए। उम्मीद करता हूं कि आप लोगों को कला संबंध स्रोत की जो परिभाषा है वो थोड़ी बहुत समझ में आई होगी।
तो ऐसे प्रकाश स्रोतों को कला संबंध प्रकाश स्रोत कहते हैं। एग्जाम्पल की यदि अपन बात करें, बेटा मैं आपको बता दूं कि परीक्षा में अक्सर ऐसा पूछा जाता है, वाइवा में पूछा जाता है कि मान लीजिए आपके घरों में दो एक जैसे बल्ब हैं, एक ही वाट के हैं, एक ही क्षमता के हैं, एक ही वोल्टेज के ऊपर जुड़े हुए हैं, दोनों के बल्ब का जो स्विच है वो एक साथ ऑन किया जाता है, तो क्या वो दोनों प्रकाश स्रोत कला संबंध होंगे? ठीक है, तो आप लोग थोड़ा सा विचार कर सकते हैं, लेकिन मैं आपको बता दूं कि कला संबंध प्रकाश स्रोत की केवल एक स्थिति आपको याद रखनी है कि एक ही प्रकाश स्रोत से बने स्रोत जो होंगे, पहले एक प्रकाश स्रोत है, उसके द्वारा यदि कोई दो प्रकाश स्रोत बना लिए जाएं, यानी उन दोनों प्रकाश स्रोतों में जो प्रकाश की सप्लाई हो रही है वो पीछे वाले एक ही स्रोत से हो रही है, तो उन्हें अपन कला संबंध स्रोत कह सकते हैं। अन्यथा चाहे कोई सी भी स्थिति दे दे, सारे के सारे कला असंबंध स्रोत ही कहलाएंगे। इसके एग्जाम्पल में आता है यंग का द्विस्लिट। द्विस्लिट देखिए अगला वीडियो में अपन बात करेंगे कि यंग नाम का एक वैज्ञानिक है, उसने व्यतिकरण का प्रैक्टिकल मॉडल भी आपको प्रस्तुत किया है और वो प्रैक्टिकल मॉडल अपन ने भी तैयार किया है। मैं आप लोगों को उसका प्रैक्टिकल भी दिखाऊंगा, लेकिन आप लोगों को थोड़ा सा समझना है कि वो जो यंग ने डबल स्लिट बनाई है वो भी कला संबंध प्रकाश स्रोतों का उदाहरण है। चलिए अब अपन फटाफट कला असंबंध प्रकाश स्रोत की परिभाषा को और पढ़ लेते हैं। तो यहाँ पर कला असंबंध प्रकाश स्रोत की परिभाषा जो है वो कला संबंध प्रकाश स्रोत से जस्ट ऑपोजिट है। यानी अगर कला संबंध प्रकाश स्रोत की परिभाषा आपको याद है तो ये परिभाषा बहुत इजीली आप लिख पाएंगे। वे प्रकाश स्रोत या ऐसे प्रकाश स्रोत जिनसे निकलने वाली प्रकाश तरंगों के मध्य, जिनसे निकलने वाली प्रकाश तरंगों के मध्य कलांतर जो है वो समय के साथ परिवर्तित होता है। कला संबंध में नियत रहता है, कला असंबंध में परिवर्तित होता है। ऐसे प्रकाश स्रोतों को कला असंबंध प्रकाश स्रोत कहते हैं। ठीक है बेटा, एग्जाम्पल की बात करें तो कोई भी दो अलग-अलग प्रकाश स्रोत कैसे भी हों, चाहे वो कितने ही समान नजर क्यों ना आ रहे हों, कितने ही नजदीक क्यों ना रखे हुए हों, चाहे उनकी क्षमता, उनकी दक्षता, उनकी कैपेसिटी बराबर क्यों ना हो, चाहे उनसे निकलने वाली प्रकाश की तीव्रता समान ही क्यों ना हो, अगर वो दो अलग-अलग प्रकाश स्रोत हैं, उनमें आने वाला प्रकाश एक प्रकाश स्रोत से नहीं आ रहा है, तो डेफिनेटली वो दोनों कला असंबंध प्रकाश स्रोत कहलाएंगे। ठीक है, अब अपन इसके बाद में व्यतिकरण के लिए जो आवश्यक शर्तें हैं, हालांकि अपन ने व्यतिकरण की परिभाषा में लिख लिया था, लेकिन फिर भी व्यतिकरण की परिभाषा में से निकाल करके अपन लिखेंगे, क्योंकि बोर्ड परीक्षा में कई बार दो अंक का प्रश्न केवल शर्तों के रूप में पूछ लिया जाता है, तो उसको भी अपन फटाफट यहाँ पे लिख लेते हैं।
यदि अपन व्यतिकरण की आवश्यक शर्तों की बात करें तो इसमें जो सबसे पहले नंबर पे आती है वो ये है कि दोनों प्रकाश तरंगे जो हैं, जो दो प्रकाश तरंगे आपके पास आ रही हैं, वो कला संबंध प्रकाश स्रोत से आनी चाहिए। ठीक है, तो यहाँ पे अपन लिखेंगे प्रकाश तरंगें, जो प्रकाश तरंगें अध्यारोपित हो रही हैं वो कला संबंध स्रोत से निकलनी चाहिए। कला संबंध स्रोतों से निकलनी चाहिए, या फिर विज्ञान की भाषा में लिखें तो अपन लिख सकते हैं उत्सर्जित होनी चाहिए, उत्सर्जित होनी चाहिए। ये इसकी पहली शर्त है। यदि प्रकाश तरंगें अलग-अलग प्रकाश स्रोतों से आ रही हैं तो व्यतिकरण प्रतिरूप है वो आपको दिखाई नहीं देगा। ये जो दोनों प्रकाश तरंगे हैं, प्रकाश तरंगें, कौन सी प्रकाश तरंगें जो अध्यारोपित हो रही हैं, प्रकाश तरंगों की जो आवृत्ति है वो क्या होनी चाहिए, एग्जैक्टली समान। वह आयाम जो है इनका, अभी आपने वीडियो में जो डायग्राम बनाया था वो आपने देखा था कि आयाम है वो समान होना आवश्यक नहीं है, लेकिन आयाम लगभग समान होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि एक का आयाम है वो मीटर में है और एक का आयाम है वो सेंटीमीटर में है। ठीक है, लगभग समान होना चाहिए। नंबर तीन की यदि अपन बात करें तो प्रकाश तरंगें, प्रकाश तरंगें एक ही दिशा में चलनी चाहिए या अलग-अलग दिशाओं में चलनी चाहिए? प्रकाश तरंगें एक ही दिशा में, एक ही दिशा में चलने को क्या कहते हैं? चलना लिखें या संचरित होना लिखें, कौन सा बेटर लगता है? संचरित होनी चाहिए। विज्ञान की जो टर्म्स हैं, टेक्निकल टर्म्स हैं, वही अपने को यूज करनी चाहिए। ओके, नंबर चार की बात करें तो, नंबर चार की बात करें तो प्रकाश जो है वो एक वर्णी होना चाहिए। ये बात अपन ने डिस्कस नहीं करी थी। प्रकाश एक वर्णी, एक वर्णी का मतलब है एक ही रंग का, एक वर्णी होना चाहिए। यानी जो सूर्य से आने वाला प्रकाश है वो सात रंगों से मिलकर के बना होता है। हालांकि व्यतिकरण तो उसका भी हो जाएगा, लेकिन उसका जो व्यतिकरण प्रतिरूप बनेगा उसमें जो फ्रिंजें हैं वो एकदम डार्क और ब्राइट नहीं बनेंगी, रंगीन प्राप्त होंगी। आगे जब अपन इसी टॉप, इसी चैप्टर में पढ़ेंगे कि यदि व्यतिकरण में श्वेत प्रकाश को प्रयोग लिया जाए तो व्यतिकरण प्रतिरूप है वो कैसा प्राप्त होगा, एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन बनेगा, उसको अपन सेपरेट डिस्कस करेंगे। क्लियर है? तो इतनी सारी स्थितियां हैं वो सफिशिएंट है। इतनी सारी स्थितियां यदि आप लिखेंगे तो आप लोगों को कंप्लीट जो व्यतिकरण प्रतिरूप है वो तैयार हो जाएगा। मुख्य रूप से ये चार ही शर्तें हैं। ये चार शर्तें यदि आप लिखते हैं तो आपका पूरा प्रश्न है वो सही होगा और आपको पूरे नंबर मिलेंगे।
उम्मीद करता हूं कि आपको हमारा आज का वीडियो बेहद पसंद आया होगा। यदि आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ आप इसे लाइक जरूर करें और इसे अपने सभी फ्रेंड्स तक शेयर करें। बहुत बहुत धन्यवाद। अगले वीडियो में पढ़ेंगे अपन यंग का डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट। ठीक है बेटा, चलिए बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू।